हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आपकी दोस्त अर्चना। देखिए आज मैं क्या लेकर आई हूँ आपके लिए, ये है बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई। मैं आज इस मिठाई की रेसिपी आपको बताने जा रही हूँ। ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाएगी, ना हमें इसके लिए गैस की ज़रूरत पड़ेगी, ना मावे की ज़रूरत पड़ेगी, और ये बहुत ही टेस्टी भी है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर Coconut Powder ले लिया है, Milk powder, शुगर और थोड़ा सा दूध। इन सबको मैं एक बाउल में डाल लेती हूँ। मैंने ये एक एक कटोरी लिया है Coconut Powder और पाउडर शुगर। ये पाउडर शुगर मैंने आधा कटोरी लिया है और थोड़ा सा दूध। दूध सारा नहीं डालना, सिर्फ जितने में हमारा डो बन जाए। एक मतलब जैसे रोटी बनाने के लिए हम तैयार करते हैं आटा, इस तरीके से बस हमें डो तैयार करना है और इसको बस अच्छे से गूंद लेना है। देखिए ये हमारा डो बन के तैयार हो गया है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। इसको हमें थोड़ा सा अलग-अलग हम इसको सेपरेट करेंगे, दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पे दो कलर इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा कलर इस्तेमाल करें तो आप ज़्यादा पार्ट्स भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ दो पार्ट्स लिए हैं क्योंकि मैं दो कलर का इस्तेमाल करूँगी। तो ये देखिए दोनों तैयार हो गए हैं मेरे ये डो। अब मैं जो है इनमें से एक डो उठा लेती हूँ, कोई सा भी आप ले सकते हैं। अब इसको मैं फ्लेवर डालने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है मैंने। आपके चाहे तो केवड़ा एसेंस या रोज़ एसेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने इसमें Food colour लिया है पिंक कलर का। आप कोई सा भी कलर ले सकते हैं जो आपका मनपसंद कलर हो। और इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स अच्छे से करिएगा ताकि कलर भी अच्छे से मिक्स हो जाए। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है आप ये कलर डालें, आप कोई सा भी ले सकते हैं। देखिए मेरा डो कितना बढ़िया बन के तैयार हो गया है ये। अब मैं इसको भी तैयार, अब दोनों अलग-अलग मेरे तैयार दिखाई दे रहे हैं। अब मैं जो है फॉइल पेपर पे ग्रीसिंग कर लिया है मैंने। मैंने कोकोनट ऑयल से ही ग्रीसिंग करी क्योंकि Coconut Barfi बना रही हूँ मैं ये। आप चाहें तो इसमें बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैंने फॉइल पेपर पे ग्रीसिंग करके अपने डो को इसके ऊपर अच्छे से तैयार करके यहाँ पे मैं रख दूँगी। ये देखिए इस तरीके से कितना बढ़िया एकदम डो तैयार है। और इसको मैं बेलन की सहायता से एक अंडाकार शेप में बेल लूँगी, थोड़ा सा लंबाई की तरफ और थोड़ा सा चौड़ा। मतलब हमें एक पतला सा लेयर बनाना है, बहुत पतला भी मत बनाइएगा, थोड़ा सा मोटा हो बट ज़्यादा मोटा भी ना हो। ये देखिए आप इस तरीके से तैयार कर लीजिए दूसरा भी डो। मैं दूसरा भी ले लेती हूँ, उसको भी मैं बिल्कुल जैसे मैंने वो बनाया है ऐसे ही बनाया। कोई ज़रूरी नहीं कि आपको बिल्कुल गोल या बिल्कुल अंडा का कोई सी भी शेप बना लीजिए, क्योंकि फिर रोल बना के हमने काटने होते हैं ये। तो आपको जैसे आप चाहें सुविधा लगे आप उस शेप में इसको बेल लीजिए। देखिए ये मेरे दोनों जो हैं बेल के तैयार हो रहे हैं। ये भी तैयार है मेरा, ये भी शेप सही लग रही है, दोनों एक सी शेप तैयार हो गई हैं। अब मैं इन दोनों को एक के ऊपर एक इस तरीके से रखेंगे, ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में, और इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे जिससे आपस में एक दूसरे के ऊपर चिपक जाए, और फिर धीरे से हम फॉइल पेपर हटा देंगे। ये अब इसके बाद में हम इसको उठाते हैं, इसको हमें रोल बनाना है। बहुत ही सावधानी से बनाइएगा रोल ये, ध्यान से। इस तरीके से देखिए, ऐसे आराम से इसको मोड़िएगा और थोड़ा टाइट लीजिएगा, जिससे कि आपका जो रोल है गोल पूरा है। देखिए ऐसे इस तरीके से, और आपको बार बार ऐसे करना पड़ेगा, बार बार फॉइल पेपर इसको हटाना पड़ेगा। अगर फॉइल पेपर हटाएंगे नहीं तो वो अंदर घुसता चला जाएगा। और इस तरीके से करते हम पूरा रोल इसका तैयार कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा पूरा रोल बन के तैयार हो गया है। अब इसको जो है हम किसी भी चीज़ से गार्निश कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा पिस्ता ले लिया है बारीक बारीक कट करके। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी मतलब कि जो भी आपको पसंद हो आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। जो भी आप चाहें इस पर लगा सकते हैं, चांदी का वर्क चाहे वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसको इस तरीके से प्रेस करूँगी, इसमें अच्छे चिपक भी जाएगा ये। और अब इसको थोड़ा सा सेट होने के लिए मैं एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। अब एक घंटे बाद ये देखिए, देखते हैं कैसा हमारा तैयार हुआ है ये। ये देखिए, इसको खोलते हैं, साइड से निकाल लेती हूँ मैं ये। हाँ ऐसे, ये देखिए अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छे से सेट हो गया है मेरा एक घंटे में ही। ये देखिए बहुत आराम से निकल गया। ये देखिए कितना बढ़िया लगा है इस पर, और बहुत बढ़िया इसमें मतलब कि क्रीमी टेक्सचर बहुत ही अच्छा आ रहा है इसका। इसको कट करके देखते हैं। ये देखिए बहुत फाइन एकदम, कितना प्यारा एकदम इसमें कट आया। आप देख रहे होंगे नाइफ़ कितना अच्छा चल के आ रहा है। इस तरीके से आप अपने सारे पीसेस कट कर सकते हैं। आप चाहे तो किसी भी शेप में काट लीजिए। ये देखिए कितना खूबसूरत बन के तैयार हुआ है। और आप इसको अपनी प्लेटिंग करके सर्व कर सकते हैं। तो मैं चाहती हूँ आप भी इस तरीके से बनाएं, खाएं और फिर अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।